बर्ग संगर्शार अंतर संगर्शा का विच रणनितिक पर्त्याक्रमण को पईड़ योजना पूरा वयो काली कोट को पिली बेसकेम मा वयो को हमला यो योजना को अंतिम्रो जन विद्धके सबेवंदा ठूलो सफलता को फोजी कारवाई हो 2062 असर मा बसेको नेपाल कम्निस्ट पार्टी माववादी को केंद्रिय समीतिक वईटेकले रणनितिक पर्त्याक्रमण को दोर्चो योजना निर्माण गरिऊ प्रत्याक्रमण को फोजना को केंद्रिय समान्त वाद विरूद्ध पहिदा होने आदी विहरी को आंकलन कर दाई तेसलाई सर्वाहारा बर्गेको लग्छे रा उदिशे प्राप्तिका लागी गाटना करमारूमा आपनो नियांतर राकना। रणालेतिक दिड़तारा कारेनेतिक लचकता को पराकास्टा सम्मा पुगेर वाये पनी इतियांसली संपेको आपनो रुमीका पुरा गरने अठोट गरिव। राकमडर मोले शुरू महीं बनना चाहांचू की इतियांस को डखुलो कठ गारामा छों आमे अब आरकोला होई ना आमे आपने विरुद्धक रान्ती थालना सक्षों। यसले चाहिए आपने विरुद्धक रान्ती शुरू गरने शुरू गरने शुरू नेपाल को इतियांसमा बर्गसंगसमा जो आउना खोद्देशा आधी उरी त्यो गुरी ला यले नियन्तन गरने शुरू केंद्री समितिको यु ब्यठकले लोगतांत्रि गणातंत्रको पक्षेमा व्यापक मोर्चा कायम गराउं राजनीत्यी रफभध्याक्रमलाय नया उठायमा उठाउं। पने मून नाराका साथ राजनीतिक रफभध्या योजना ठोस करेव। यू बईठेकले सामान्त बात को अंत गर्न वीद्रोय कबजागरने लक्षे निर्दारित करियू। यसकालागी राजनितिक रूपले पार्टी यहरू लाई लोपतांती गणत अंत्रको नारामा शवामत कराउं दै अगाडी बड़ाउने रर जना अंदलन लाई बिद्रोयामा बदलने योजना बनियू। पाटी केंद्रा तथा जनरल स्टाप को बैठक पाची पस्टिम केंद्री कमाण को बैठक बचेव। पस्टिम केंद्री कमाण को बैठक ले स्टिम अभियान बारे तीन ओटा पर्मक निर्णे गर्यू। दिबिजन हरुलाय गंड़कमा केंद्री किडडगर ने कमाण इस्तरवाटे पाटी संत्रर्ण रजणासंदाय समेत केंद्री करनने शमंग्र परिचलन कलागी नियद्रिटु पनी गंड़कमी केंद्री किडड गरने। पश्चिम केंद्रिय कमान्द का इंचार्ज कमरेट दिवाकर को वीशेश उपस्थिति रही पश्चिम NH कमान्द का कमान्डर कमरेट प्रोवाकर को अदistsत्स्यत्ता माँआ स शन्य कमान्ड को बैठक बशियु। बैठक मा चौथों डिविजन कमीशार कमरेट शुरेश सिंग, पांचों डिविजन कमीशार कमरेट शुदर्शन, चैटों डिविजन कमीशार कमरेट समर्शिंग, सातों डिविजन कमीशार कमरेट उद्धब गो उपस्तिती थियो आगामी फोजी कारबाय को तयारी समंदमा चआउथो रोपाचों डिविजन ले प्रार्थमिक रकी पुरा गरने रो चवथो डिविजन ले प्राविदीक तयारी गरने गंड़क जाना तीन डिविजन तीन रेंजबाड अगाड़ी बढ़ने दूस्मनले अबरोत खड़ा गरे अनिबारे रुपमा बिढ़नतको तेरी साथ बढ़ने युद्ध बिराम बंगा हुनों पूर्वक पूस्पंदर सम्मा गंडक मा पूगे र 1-4 पी मार्च करने रा युद्ध बिराम बंगा हुने वित्तिकै आक्रमण शूरू गरने डिबिजन को संग्रचना कमांडरोंको निवक्ती हती यर्विनेस गर्णुका शाताई छेत्रामा रहने सबै ब्रिगेट का लागी आक्रमण का योजना तैयार गरियो महंदर नगर र दनगाडी मा सातों को एक बिर्गेट बाके वर्दिया र सुर्खेत मा छहिटों को एक बिर्गेट र दाग मा पांचों को एक बिर्गेट ले निरंतर आक्रमान गर्णे र सड़क कब्जा गर्णा तेयारी गर्णे तेसपसी सबई छेत्रावरों मा राजनेतिक पर्षिस्चन अरू संचालन भए डिविजन हरू गोशना कारेक्रम तता छेत्रा कोई राजनेतिक संगढ़ानात्म काम मा ब्यास्तर आये केंद्रिये आदारिलेकामा डिविजन इस्तरिये रोलकाल हुंदे गर्दा साई जल्ला धरूले हौई हमला गरे हौई हमलामा पौई प्राचो डिविजन कमांडर कमरे सुनिल रा बटालियन छा कमांडर कमरे निर्मम को स्वाधत बायो यो स्वाधते जनमुक्ती सिनामा आकोष र बदलाभाव ब्रायो केंडरी आदरलेगामा सहीत कम्रेट शुनिल र निर्मम को सम्झानामा सर्दान्जली सभा सहीत लोकतांतरी जनपपर्दसन का राजनीती कामरो शुरू बहे जनमुक्ती सिनाःका कमांडर तथा सधसिहरो श्राहबागी बहे लोकतांतरी जनपपर्दसन कारहबागी माँ बहे को जनता को उसापुन श्राहबागी दाको प्रारमी जालक को अनुबती रख कम्रेट शुनिल तथा निर्माम लाई ग्मावनों को अतिनतर पिलादाईन अनुबती का साथ जनमक्ती सेना को गंड़क यत्रा अभियान शुरू बयो सातों डिविजन गोशना वय पची एसको गंड़क यत्रा डोटी को ओखल डूंगा बाटर शुरू बयो यो यत्रामा लिस्ने गाम इस्मेर्थी बिरिगेट रण लोकेश इस्मेर्थी बिरिगेट लाम लागे सेती महाकाले का दस जिल्ला का एक से पसास पाठी कारे करता रजानता पनी सामिल वय यो यत्रामा गंड़क शरूआ वयको एक बटालेन पनी संगई थियो शुरूर्केत को च्वतुरेमा यो डिविजन ले पईलियो कमाण इस्तरिये रोलकाल गर्यो यो रोलकाल मा कमपणी साकमांडर सम्मको उपस्तिती थियो अत्यारो साइसेनाले दैलेक को डुंगे सुर्मा बाटो छेगे पची सातों डिविजन उत्तर तर्प फर्कियो अच्छाम को रामा रोसन होंदै काली कोट को रुप्षा जर्यो रुप्षबाट मेल मोडी जांदा पोईल पटक यो डिविजन ले इमपात प्योरलू पर्यो सीफखाना नानी कोट का जनतार सहित परिवार का आशिरवा थाब्द यो डिविजन मासा लेक तरपाउखली यो यो यत्रा का करम मा मासा लेक मा दोर्चो पटक जनमक्ती सिनाले इमु कुल्चियो जुमला को पातर खोला पुगिये पची एवटा टीम काली कोट को रुडु पाटन होंदै जांदर कोट को जूनी जर्यो प्र अरकोटीम जुम्ला को टोपला हुदाई जाधरकोट को मुल साम जर्यो टोपला रोडु पाटन मा सातों डिवजन ले यो अवियन को सबी बंदा कठिन्तम हिमाली यत्रा गर्यो जाधरकोट का लाल बस्ति अरुसंग आशिरवाद थापदै जनमुक्ती सेना को यत्रा जारी रयो जाधरकोट को लिम्सामा एक जनसबा पनी बयो त्याहा जनमुक्ती सेना का कमिसार ले सम्मोधन गर्नु बयो जुनी बाल संग्रचन केंद्रा का लाल नानी बाबुहरूले ताली बजाएर जनमुक्ती चेनालाई विदाई गरे साथो डिविजन दल्ली होदे रुकुम को आठ बिस कोट पोग्यो यहाँ बाटा नेपाल को आधरिल्या का शूरू बयो आठ बिस कोट कारी खोला मगमा बाफी कोट होदे अरको दिन ब्यान दुई बजे पीपल पोग्यो रुकुम कोट को कमल दह अबलोकन गर्दै महत उपल्यो महत बाटा रुकुम्र रुल्पाको शीमा नमा पर्णे तरम साला गाउ पुग्येपची शातुं डिविजन ले औरको रोलकाल कर्यो साही सत्तादारा भगनाबेश बनाजियेको तरकरांतिकारी आश्ता को तरवहर थ्वांग गाव मा साथों डिविजन ले डिविजन इस्तरिये रोलकाल गर्यों यो रोलकाल मा साथों डिविजन कमांडर कमरेट परजोले राष्टी अंतराष्टी परिष्टिति को विश्लेशन गर्णों का साथै गंड़क अभियन को हाल समको यत्रबारे बताऊन वयो साही सत्तादारा धंच गरिये का नए सत्ता का पार्क केसी फारम्र बस्ती हरुको अभलकन कर दै थ्वांग बाट शातो डिविजन गंड़क तरपा अगी बढ़ियो लाल ठ्वांग का करांथिकारी जन्ता ले अभीर लगायरा पथा बाजा बजायरा विदाई गरे पाती योजनारा सहित का सपना पुरा गर्ना विजए सहित फरकिनू वनिये सुभा कामाना ठ्वांग का जन्ता ले दिये रोल्पाको शेरम शुर्वांग एतियांची गाम हो दै प्यूठान को शेवलियां कुमन शातूं डिविजन लाई एक महिना लागयो रजवार गुल्मी को अमलूंग त्यूठान को बादीकोट नारीकोट बांगे मर्वफंदै माग पांच गते अर्गाखांची को गोखुंगा पुगेपची गंडग छेत्रा शूरुवायो गोखुंगा का जनतारा इस्तानी पाटिले सेती माकाली बाट गंडग परवेश गरेको जनमक्ती सेना नेपाल को शातों डिविजन लाई हार दीग स्वागत गरे गंडग पुगेपची सातों डिविजन लिक अर्गातोस, खंद, मरेंग, भगोती, छद्रगंच, बलकोट, चीदीका, खिदिम, पोहरातोक, पंडेना, छहरा, ओन पोहरी, शोमादी, अमलाबास, देवराली, आर्थोक सम्माको याद्रा गर्दै तांचेन हमलामा क्येंद पायो, जादर कोटको बोधी डाणामा डिविजन गोषणा, वय पची, छईटों डिविजन गंडग अभियनमा लागयो, पास काटिये हुँदे, दल्लीमा सानी बेरी पार गर्दै, रुकुमको आठ पीस मगमा बाफी कोट्मदै पूस दसकते पीपल पुगियो, शाई फ दुस्मन पईले पुगिपची छीपाव कला परियो गर्दै, छईटों डिविजन ले केरात वड़्यो, बागलूंको बलकोट, रिगा, बुर्तिवां मुदै, गुल्मी को छापचोर आई पुग्यो, पाचों डिविजन को गोषणा, मंसिर चाउद गते रोल्पार, शल् पाई हमला गर्यो रा डिविजन कमांडर कम्रिट शुनिल रा बटालिन स्रा कमांडर कम्रिट निर्मंको श्वादत वयो, पाँचों डिविजन तेसपची भावंगमा वयको चर्दान जली सबार रोकुमकोटमा वयको लोकतांत्रीक जन पर्दसन कारेक्रम मा श्वाबाग गर्यो दिन भरी वयको बेननतमा दूस्मन को श्राज जना को छेती वयो, जनमुक्ती सेनातर्प कम्पनी कमांडर कम्रिट मनोज, सेक्षन कमांडर कम्रिट दिनिज, सेक्षन सहकमांडर कम्रिट अजाज रा एफजी एल कम्रिट राकेश को श्रादत वयो, दूस्मन को ब्य बास जे मिरे हुदई जिरु बास पुग्यों चौथो डिविजन को कारे छेत्रा गंड़क में वयकोले यो डिविजन का जन्नमक्ति स्याना अन्ने डिविजन गंड़क पुग्णों अगी गंड़क में वयका राजनेतिक परसिणड का काम मा ब्यास्तर आये एसे बेला माजे दाई फोखरा फ्यात अलको लाउमाया साची कई नलाउमाया ख्याला ख्याला को लाई रणनेति गीत रह अजार मायल को लाम यत्रा एक पाईला बाटा शुरू हुन चलाई कारे निति गीत बनाउं दै जन्नमक्ति स्याना का डिविजन हरू गंड़क तरपा अगी ब 2022 फुस्टेर गति गुल्मीको फोक्षिमा पस्यमस्यने कमांड को भिस्तारेज बयटेक सम्पन्पन भायो गंडग खेत्रे विवरो इंचार्ज कम्रेट अनिर्ट को भिशिस उपस्ती ती रभ पस्यमस्यने कमांडर कम्रेट प्रागर को अजचेतामा भस्यको ब्ष्यक मा ಈ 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 रुपमा पस्षिमी पोखरा सैत उत्तरी र दच्छिनी गरी तीन भाग मा विवाजन गर्यों। रुपमा पस्षिमी पोखरा सैत उत्तरी र दच्छिनी गरी तीन भाग मा विवाजन गर्यों। पोक्सिंग बोईटेक सकीए लगत्तै छाब पोट मा दुस्मन आयो। त्यां फोर्च को अवाब मा आक्रमान पहय न। तरक कमाणर गुरूप दुस्मन कोई बीचबाट चिरे र केरा तोड्यों र आपनू लक्षे तरपा गयो। पूर्च शताष गते चौथो डिविजन चित्रे बंजेंग र छईटों डिविजन मनकामाना मा शेल्टर लेले का बेला। राती बारा बजे चौथो डिविजन को आर्कमा शाही फोंच ले अमला गर्यो। जनमक्ती शेनाले तीन उटा रेंज कबजा गरी पहल ली रयो। पूर्च अठाश गते शाज सम्मा लडाई जारी रयो। दुस्मन ले ट्रप कबजा गरना सके न। चित्रे बन्जेंग लडाई मा शाही फोंच का चार जना को मिर्तु बयो। जनमक्ती शेनातरफा कम्रेट मुक्ती रा कम्रेट बीचार को स्वाधत्त बयो। उस 29 कते दुई डिविजन जोडेरा बाईरा आयको दुस्मन उपर केंदिर तमलागरने छालपल मुदेई गर्दा। दुस्मन ले च्वैटम डिविजन को एक बिर्गेट को हार्बर वित्र हेलिकप्टर बाट कमांडो पोर्स उतार्यो। एक बटालियन को एक कमपनी बाट पर्तिरोद शुरू बयो। शुरू मा जनमक्ति सेनलाई दुष्मन जरेको मा परम बयो। पचित दुष्मन जरेको तो इस्पस्ट बयो। तरह दुष्मन को पोजिशन कहां ओ बनने था बयो न। दवडा दवड होंदा समय मैं सपोर्ट होना सकेना। पचित ब्रिगेट केंदित गरियो र लडाईं वेवस्तित गरियो। दुष्मन ले फोर्स थब दे गयो। शार्च पांस तीस मा अंतिम फोर्स चार्यो। दुष्मन तरफा 22 जना को शफायरा तेरे गायते वयरा कबजा उने इस्तिती वयपनी। तेरी कमाणर को श्वाधत्र ब्रिगेट कमाणर लगाये 25 जना कम्रेडरू गायते वयपनी। तेत्यम जेल चाउथो डिवीजन लाए पूर्व तीरबाटा बडेको दुष्मन को ब्लोकिंग मा यत्तर अनुकरेओ। यो दुष्मन ले आमरो भ्रुद्ध गरेको पईडो केराबानी चीयो। यो मुर्चामा बटालीन साकमाणर कम्रेड। नेत्र बटालीन साकमाणर कम्रेड। परदीप कमपनी कमाणर कम्रेड। स्पोर्ट कमपनी कमाणर कम्रेड। आरोई कमपनी साकमाणर कम्रेड। परिशत प्लाटुन कमाणर कम्रेड। पवित्रा प्लाटुन कमाणर कम्रेड। शुदिप प्लाटुन कमांडर कम्रेट शोपान प्लाटुन कमांडर कम्रेट विसम प्लाटुन शा कमांडर कम्रेट पर्तिबा सेक्षन कमांडर कम्रेट ज्वालामुकी सेक्षन कमांडर कम्रेट समजना सेक्षन कमांडर कम्रेट बविता सेक्षन शा कमांडर कम्रेट आक्र के पची जनमुक्ती सेना को जौथूर छाइटो डिविजन तनौर पालपा को शिमा छेत्र फूटार मा काली गंड़की नदी तरेरा मित्याल रेंज मा परवेश कर्यों काली गंड़की पूल लाई गंड़क अभियर्मा आयेको जनमुक्ती सेनाले तातु नधिको संग्या दिये चिनकु तातु नोदीमा जस्तो यहां पूल में तरलाणाई भाये न तरह यो पूल को दिशा समाता वित्ति गई जनमक्ती चेनाले दुई ठूला भिणनता गर्णु पर्यो मित्तेल रेंजमा आये पची 500 डिविजन पनी जडियो पालपाको अर्मलागमा माग्तिन गते पस्सेम सञ्य कमान को 13 बैठक भईयो बैठकले मनकामाना रचीत्रे बनजयं मर्चा को समिछ्य गरेो यो बैठकले केंद्री करण को रच्च गर्न बीकेंद्रित कार्वाई संचालन गर्ने राजनिती रा आर्थिक प्रिचालन तता सप्लाई का लागी छेत्रले बिसेश पहल गरने दुस्मन को गती करश करना आपनो गती मा गुणात मा गृद्धी गरनू परच भुजाई मा इस्पस्टता र कारे नाइनमा एक रुपता पैदा गरनो सदस्य बाट योजना लीनू परच अर्मलांग बैटेक लगत्ते डेपोर्टी कारेलेले पांचों डिविजन संगा छलपल गरेओ अंतर किरियामा पांचों डिविजन का कमांडर तथा कमीशार अलूले उच्छ इस्पिट का साथ उच्छा जनक परति किरियार जनावनू बैच पांचों संगा को छलपल मा मुखेते तीन कुरामा जोड़ दियो विजयर अप्राज गती पंईदा गरने रन्न गरने कुरामा जोड़ गती जयमीती रुपमा बिरिद्धी गरनो पर छो सदस्षे को योजना क्यांदर गित गरने रस्वैम योजनकार हुं वन्य अनुवती गरावने कुराले कारेनायन मा एक रुपता कायम गर चो चल्फल अंतर किरिया बाट भुजाई मा एक रुपता पैदा गर्छा। गतिको अर्था नय हुनु हो रुप अंतरण हुनु हो। परिस्तिती अनुरूप आफुलाई बदलनु र पहल कदेमी लिनु हो। केंदी करणको योजना कारेनें हुन्दी करदा तनहुं रामपूर जडेवा रभवास्रा नल प्राशिवाट शाइफ हंले केराबंदी चूरू गर्यो। जडेवमा 14 डिविजन संगा पिरंता बायो। पिरंता मात जनमक्ती सेना का दुई योद्दा हार्भुको स्वाधत बायो र एक इंसार्च गुमियो। बहादुर्पूर को रेंजमा लड़न अगाडी बर्दी गर्दा मित्यल तर्फपनी दूस्मन बढ़ेो। रात पर हेंडेदा जनमक्ती सेना का तीन डिविजन जया मेरे पुगे। बहादुर्पूर मर्चा खलना अगी वर्दी गर्दा दो बाट आयो। रा कताजाने अन्यलता बयो। बिर्गेर कमार्णर कम्रेट मदन्षेंगा शल्ला गरी पांचों रा छहिठों को फोर्ष तलबाट रा चौतों को फोर्ष टप बाट चीटों छरीतों जाने निरे बयो। जान्दै गर्दा पहाद पुर्पर को छाने को रियन दूसमनले कपजा गर्यो। मर्चामा अगी बर्णु वयका डिविजन कमार्णर कम्रेट परतिक्र डिविजन सकमार्णर कम्रेट वीबेकले नेतित्तों गर्णु वयका ट्कुगडी मांति हमला बयो। भॉगो लिग पर्तिकुलता र को अडिलेशन को अभावले जनमुक्ती सेना न लडेराई रिटिर भयो माग दसकते बिहाना पईले जैमीरे मार राती हिंदा हिंदाई बयटेक सम्पन भयो जैमीरे बयटेकले दोर्चो गेराबंदी निस्कीरे पार्लाना दुई छाक भॉकोर दुई रात अनिदो फोर्च लाए लडाउंदा पोहल कदमी न आउने निस्कार्शा निकालेओ रात बार हिंदेरा फोर्च ओखरी गोणा जैंगलमा कैम्पिंग गर न पुगियो जैमीरे को शिंदोरे रा भूटु के माँ पेडानता बायो तोलाबार दिपा को फोर्च थाबनास टाइम मिल जए मिलना आम लाई परसिघ़िसान को श्युक्रियो। Bem लाधकियो एंटैंगétais नेल भार प्हुक्तु कितेशन स्युक्तु कितेड़ इसनिए कर द्मी एक जैंगना दिपा को ब्याई तैंग बढिवश्ट रणने हो जाए हो इना यह उगानुस्त पाईले त्यो पर सिरीजिशन को इस्तिति क्यों उली ठीकन सही निया दिखा पर लेया त्याँ अलू पर यह ना वही ना मने यह ना मने को दिखाने लोडने त्यागों दंगले रिडितर उने लाई मिला उने त्याहां दुस्मन को चार जना को शपाय बायो जन्नमक्ती सेना तरब कम्रेट शंगम रग कम्रेट शमाज को हवाई हमलामा उच्च शाधत बायो ओखरी गोडा को जन्नमक्ती सेना लाई एक कंटा टाडा गाउवाट खाजा भोटीर र खाना पकायर जन्नमे लेवने गरियो अवाई गस्ती बाट पोजिस्चन लुकाउन र केंदरी कराण को परकिरिया शुरू गर्ना एशो गरिये को थियो पालपा मा केलरी किट आक्रमण गर्ने बारे पस्सिम सन्य कमाण को पूर्ण बईटे वसेओ बईठेक मा डेपोटी कमाणर कमरेड परवाकर डिवीजन कमिशनर कमरेड शुरेश सिंग कमरेड शुदर्शन कमरेड संजाए डिविजन कमार्डर कमरेड पठीक रडिविजन बेशिक कमरेड बीबेग कमरेड जीबन रपरवगता कमरेड ड्रोमेस पोरेला पनूंते हो बैठकले तानसिन को मुख्ये बेरेक लाई छेकने रब बारुत खाना बेरेक डेसपी कारले शहित सद्रम काम कॉपजा गरने निड़े गर्यो आकरमण को टार्जेट फिक्स गरिये पनी प्राविदिक तेयरी बांकी नई थियो मायन पटको पनी समश्य थियो पाटी को पहल मा राता रात मगायरा मायन हरू तेयर गरियो अतियर बिन्नेस गरियो प्राविदिक तेयरी पुरा बयपची माग सोरकती बिहाना पाचों र चाहिटो डिविजन का रोलकाल तथा कोचिंग समपन बये माग सात्रकाते विहाना चौथु डिविजन को रोलकाल भयो इन रोलकाल हरुमा स्रम्मधन करदे डेफोटी कमांडर कमरेड परवाकरले बननु भयो पहिलो हमला आमी बलन तर्छा मनेरा आमी यो दुष्मन को भीतमा आयू आमी दुष्मन को भीतमा आउने पहिलो हमला वनियो यो पहिलो हमला थियो आमी यह उपस्त ने पहिलो हमला थियो आमी यह उपस्त ने पहिलो हमला भयो दुष्मन को केंदरी फोर्षो, केंदरी शाधन, स्तुरयत, शनाई लिएर आमेला गयराबंदी गरना आयो. आमेला बिवित थ्याक्टिस रा अपनाऊ तो तिन पटक प्रास्ता गरी सके पची, अनि आमी तेस पची तेसला आमी जुन्षुगे क्याम्प मा शजली जाउं गयराबंदी गरना शक्ली इस्तिति माग पुगने छूं। आमी योजना पुरा गरना मुक्य तेसला गती बिरिद्धी गरना जोड़ दी दैं। अहाले अगाडी बननु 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 गती शिल्ता को समस्या रहो और यो गती शिल्ता बनने वित्ति कई कुगा क्यो बने आमी थरी तो क्लान। चरीक फरमेशन्, चरीक आख्रमन को बिकासगरने इसल्ता बननल nessृका की कहला कना गती शिल्ता बनने पुगाइने अहालि नो शूं। कुरान पर भी च्रशो क 뜌ने लुक टामन ही अकरमन गरने कुरान हैं गथ शिल्ता हtoi। क्षाएम थब डगन गनी अरड़ आई ले आएअप नागे भी नमगनु पर कारमन करतार॥ जरूरी छो तेशको लागे आमीले गर्नु परने कुरा केशा बने वाले मैंदारा भित्ता फोर्दी नाभी मा फोगेरा आगो लोगाउने यूद्ध योजना ये शरी परस्तुल गर्नु भयो ि एंजीनेरिंग to platon से इंजीनेरिय प्रथो ने थी पाहड बत्काउनू परने थुजनात कृलने थी वाल भिंटा इवा अर टेया रोगा खड़नो परने थゾ जड़नात काूलने थी पाहड न मार्वण i.